हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Infinix Smart 8 Plus phone में आप लोग dpi settings को कैसे यूज़ कर सकते हो। अगर आपके पास एक Infinix Smart 8 Plus phone है और इस फ़ोन में जो आपको dpi settings को यूज़ और चेंज करना है, तो कैसे आप लोग dpi settings को चेंज करोगे गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Dpi settings को चेंज करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस सिस्टम का। तो इस सिस्टम के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो लास्ट में डेवलपर मोड देखने को मिलेगा। अगर आपको डेवलपर मोड ऑन करना नहीं आ रहा है गाइस तो मैंने पहले ही वीडियो बना के रखे, आप लोग मेरे चैनल में जाके देख सकते हो और डेवलपर मोड को ऑन कर सकते हो। ऑन करने के बाद उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर से आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करते जाना है। अगर आपको dpi settings को जो है चेंज करना है तो नीचे स्क्रॉल डाउन करते जाइएगा, इस करते जाइए तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा स्मॉलेस्ट विथ का। तो इस स्मॉलेस्ट विथ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही देख पाएंगे 340 है। अगर आप लोग यहाँ पर से 400 करके जो है ओके पे क्लिक कर दोगे तो आपका dpi जो वो चेंज हो जाएगा, छोटा हो जाएगा dpi। देख सकते हैं कितना छोटा हो चुका है। उसके बाद अगर आप लोग यहाँ पर से जो है कम लिखोगे, जैसे कि 340 था तो अगर आप लोग 300 लिखोगे और ओके पे क्लिक कर दोगे, ऐसा करते आपका जो dpi है वो बढ़ जाएगा। देख सकते हैं अभी मेरा dpi जो है बढ़ चुका है। ऐप्स वगैरह कितना जो है बड़ा बड़ा साइज़ का देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर से आप लोग अपने हिसाब से जो है dpi को आप लोग सेट कर सकते हो। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Infinix Smart 8 Plus phone में आप लोग dpi settings को यूज़ कर सकते हो और इसको चेंज भी कर सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।